नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कंचन भारद्वाज और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल jeevan Kosh. हम लोग बहुत हेल्दी चीज़ खाते हैं कई बार, लेकिन वो चीज़ हमारी हेल्थ को बेनिफिट नहीं दे पाती। कई बार क्या होता है कि हम बीमारी में दवाई तो खाते हैं, लेकिन वो दवाई असर नहीं कर पाती। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसीलिए होता है कि हम उसे गलत समय पर, गलत तरीके से, गलत कॉम्बिनेशन में खाते हैं। आज दोस्तों कुछ इसी टॉपिक को लेकर हम आपसे चर्चा करने वाले हैं और आपको बताएंगे कि सौंफ, जिसे आप एक माउथ फ्रेशनर की तरह देखते हैं, लेकिन आपको बताएं सौंफ कई मर्ज़ों की एक दवा है। लेकिन ये दवा भी तब काम करेगी जब आप इसको सही समय पर, सही तरीके से, सही कॉम्बिनेशन के साथ खाएंगे। तो चलिए आज के वीडियो में हम आपको बताते हैं कि सौंफ किन किन समस्याओं में किस किस तरीके से लेना चाहिए जो ये सही असर करे और हमारी बीमारी को जड़ से ख़त्म करे। दोस्तों, अगर आप मोटापे के शिकार हैं और वज़न कम करना चाहते हैं या फिर ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखना चाहते हैं, आंखों की रोशनी बढ़ाना चाहते हैं या फिर हार्ट डिजीज़ के रिस्क को कम करना चाहते हैं, तो दोस्तों सुबह अगर खाली पेट सौंफ का पानी आप लेंगे ना, तो ये सब समस्याओं में ये एक असरदार जड़ी बूटी की तरह काम करेगी। आपको बता दें सौंफ में विटामिन ए अच्छी खासी मात्रा में होता है, जो आपके अंदर विटामिन ए की कमी पूरी करेगा और आंखों की रोशनी बढ़ाएगा। साथ ही इसमें पोटेशियम और मैग्नीशियम भी होता है, जो आपके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखेगा। दोस्तों इसमें फाइबर भी अच्छी खासी मात्रा में है, जो आपके वजन को कम करने में काफ़ी ज़्यादा सहायक है। एक ग्लास पानी उबालना है, उसमें करीब एक चम्मच सौंफ डाल दीजिए और इसको उबलने दीजिए। जब ये आधा ग्लास हो जाए तो इसे छान कर खाली पेट पी लीजिए। एक उम्र के बाद याददाश्त का कमज़ोर होना ये समझ में आता है, लेकिन आप जवान हैं और याददाश्त आपकी कमज़ोर होती जा रही है, लोगों ने आपको टोकना शुरू कर दिया है, तो ऐसे में बहुत ज़रूरी हो जाता है अपनी याददाश्त को तेज़ करना। इस समस्या का इलाज है सौंफ वाला दूध, जो आपके दिमाग को तेज़ करेगा, साथ ही आपकी मेमोरी पावर भी बढ़ेगी। इसके अलावा नेचुरल बॉडी डिटॉक्स करनी है आपको तो सौंफ वाला दूध पीजिए। नींद ना आने की परेशानी है तो रोज़ रात सौंफ वाला दूध पीने से करीब सात से आठ घंटे की रिलैक्सफुल नींद हर रोज़ आप ले सकते हैं। जिम वाले लोग जो होते हैं, जो जिम जाना पसंद करते हैं, वो अक्सर कुछ ना कुछ मसल स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए सप्लीमेंट लेते हैं, लेकिन नेचुरल तरीका आपको बताएं, रोज़ सौंफ वाला दूध पीजिए, आपकी मसल स्ट्रेंथ बढ़ती है।
इसे पीने से आपको अपने शरीर में एक एनर्जी सी भी लगेगी। दोस्तों, सौंफ वाला दूध बनाना बेहद आसान है। आपको जितना आप दूध पीते हैं, करीब एक ग्लास दूध में एक चम्मच सौंफ डाल दीजिए और उसे एक से दो मिनट एक उबाल आने तक उबाल लीजिए और फिर इसे छान कर पी लीजिए। ये ज़्यादा असरकारक तब होगा जब आप इसे सोने से करीब आधा घंटे पहले पिएंगे। दोस्तों, अगर आपको एसिडिटी की समस्या है या फिर आपको अक्सर गैस बनती रहती है तो सौंफ के साथ मिश्री लीजिए। आपको पता है रेस्टोरेंट में या हमारे घर में भी खाने के बाद अक्सर सौंफ और मिश्री दी जाती है। ये इसीलिए क्योंकि सौंफ में अच्छा खासा फाइबर होता है जो हमारे खाने को डाइजेस्ट करने में काफ़ी हेल्प करता है। वहीं अगर हम सौंफ के साथ मिश्री खाएं तो ये पेट की जलन को कम करके ठंडक देती है। आपको पता ही है सौंफ और मिश्री केवल खाना पचाने का ही काम नहीं करती, बल्कि ये खाने से मुंह की दुर्गंध भी खत्म होती है। ये एक बेस्ट माउथ फ्रेशनर है। दोस्तों, बदलते मौसम में अक्सर लोगों को, स्पेशली बच्चों को सर्दी, खांसी और जुकाम जैसी समस्याएं होती हैं। इस तरह की मौसमी समस्याओं से अगर बच्चों को और बड़ों को और खुद को छुटकारा दिलाना है तो सौंफ और शहद मिलाकर आप खाएं। इस कॉम्बिनेशन में एंटीबैक्टीरियल, एंटीसेप्टिक गुण होते हैं जो शरीर को इन्फेक्शन से बचाकर बीमारियों से छुटकारा दिलाते हैं। दोस्तों, सौंफ में आप जानते ही हैं एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं, साथ ही एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। अगर सौंफ और शहद एक साथ खाया जाए तो ये शरीर की सूजन को कम करने में काफ़ी मदद करता है। जैसे कई बार होता है हम ज़्यादा चल लिए तो सूजन आ गई, या फिर आ, हम लोग कहीं एक जगह बहुत लगातार बैठ जाते हैं तो भी सूजन आ जाती है हाथ पैरों में। तो इस तरह की सूजन को कम करने का काम सौंफ और शहद का कॉम्बिनेशन करता है। सौंफ और शहद का सेवन करना बहुत ही आसान है। आप एक ग्लास गुनगुने पानी में एक चम्मच सौंफ के बीज, एक चम्मच शहद मिलाकर इसे एक ड्रिंक की तरह पी सकते हैं। शहद और सौंफ के ड्रिंक का सेवन सुबह खाली पेट ही करना चाहिए। इसके अलावा आप दो चम्मच सौंफ के साथ एक चम्मच शहद मिलाकर फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। सौंफ और शहद के इस मिश्रण का सेवन खाना खाने के बाद या रात को सोने से पहले आसानी से किया जा सकता है। तो दोस्तों, देखा आपने सौंफ किस तरह से किन किन समस्याओं में किस तरीके से लेना है, आज हमने आपको बताया। यकीन है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक ज़रूर करें। फिलहाल के लिए इतना ही।